Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो गाजर का हलवा तो आपने बहुत तरीके से बनाया होगा, एक बार इस तरह से बनाकर सर्व करके देखिए, सब आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। साथ ही में वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने तीन किलो गाजर अच्छे से वॉश करके ग्रेट करके ले लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ा ली है गैस पर। इस पर हम दो बड़े चम्मच पहले तेल ऐड करेंगे, ये रिफाइंड ऑयल मैंने ऐड किया है। उसके बाद इसमें हम एक बड़ा चम्मच भर के देसी घी ऐड करेंगे। आप चाहो तो टोटली इसे देसी घी में या फिर रिफाइंड में भी बना सकते हो। तो जैसे ही घी थोड़ा सा गर्म हो जाए, इसमें हम हमारी ग्रेट की हुई गाजर ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हलवा बना रही हूँ, तो उस हिसाब से आपको सारे मेजरमेंट्स बताऊँगी। तो यहाँ पर मैंने सारे गाजर को इसमें अच्छे से ऐड कर लिया। अब हम ना गाजर को तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। तो इस तरह से आप भून करके एक बार बना कर देखिए, गाजर के हलवा का जो टेस्ट है एकदम अलग लेवल का आता है, बहुत ही टेस्टी गाजर का हलवा बनता है इस तरह से। तो यहाँ पर हम गाजर को अच्छे से भूनेंगे। चार से पाँच मिनट लगाकर हमें गाजर को अच्छे से भून लेना है। तो देखिए यहाँ पर गाजर का कलर जो है वो चेंज हो चुका है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से गाजर को चलाते रहें और अच्छे से भूनते रहें। तो यहाँ पर गाजर हमारी भुन चुकी है। अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं दो कप भर के चीनी ऐड कर रही हूँ। ये टोटल 500 ग्राम चीनी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। तो अच्छे से मिला लेंगे। तो चीनी ऐड करने के बाद ना गाजर बहुत ज़्यादा पानी छोड़ेगा, तो अच्छे से हमें इस पानी को सुखाना है। तो सेवेंटी टू एटी परसेंट तक हम पानी को इस तरह से हाई फ्लेम पर भून करके सुखाकर अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर मुझे चीनी की क्वांटिटी थोड़ी कम लग रही थी, तो यहाँ पर मैंने सौ ग्राम चीनी और उसमें ऐड कर दिया। तो टोटल यहाँ पर मैंने 600 ग्राम चीनी इस पर ऐड की है। तो बस अच्छे से मिला लेंगे और भूनते रहेंगे गाजर को जब तक कि इसका पानी ना सूख जाए। तो ये प्रोसेस हाई फ्लेम पर ही करें ताकि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में गाजर पानी छोड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर कितना ज़्यादा इसमें से पानी रिलीज़ हुआ है, साथ ही में गाजर भी बहुत ज़्यादा शाइनी हो गई है। अब इसमें हम ऐड कर लेंगे खसखस। तो खसखस ऐड करने से हलवा बहुत ही ज़्यादा क्रंची और दानेदार बनता है। तो खसखस ऐड करके हम मिला लेंगे अच्छे से और हाई फ्लेम पर ही भूनते रहेंगे।
तो यहाँ पर मैंने अच्छे से भून लिया है गाजर को, इसका पानी सेवेंटी टू एटी परसेंट तक सूख चुका है। अब इसमें हम दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने सवा लीटर दूध लिया है, थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं बाद में इसमें फीका खोया यानी कि मावा भी ऐड करूँगी। तो इस हिसाब से दूध यहाँ पर फ़िलहाल मैंने डेढ़ लीटर लिया है। अगर आप मावा नहीं ऐड कर रहे हो तो आप इसमें दो लीटर दूध ऐड करें तो बहुत ही ज़्यादा रिच और टेस्टी हमारा हलवा बनेगा। तो बस यहाँ पर दूध ऐड करके हमें हाई फ्लेम पर इसे चलाते रहना है और पकाते रहना है। आप चाहो तो जब तक ये दूध थोड़ा सूख रहा है, हलवा हमारा बन रहा है, आप साथ ही में आपका कोई और काम हो तो आप वो भी करते रहें, ताकि बहुत ज़्यादा टाइम लगता है गाजर के हलवे को बनने में। और देखिए यहाँ पर दूध भी काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुका है। अब इसमें हम ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लेंगे। तो आप चाहो तो ड्राई फ्रूट्स को थोड़े से घी में फ्राई करके भी ऐड कर सकते हो। मैंने इसमें ऐसे ही ऐड किए हैं। बस हाई फ्लेम पर हमें इसे पकाते रहना है और ध्यान रहे अच्छे से चलाते रहें ताकि तले पर हलवा जले ना। साथ ही में फ्लेवर के लिए इसमें हम इलायची का पाउडर भी ऐड कर लेंगे। तो तकरीबन सवा से डेढ़ घंटा लग गया था मुझे हलवा बनाने में, ताकि क्वांटिटी बहुत ज़्यादा थी। तो देखिए यहाँ पर दूध भी का, काफ़ी हद तक इसमें रिड्यूस हो चुका है। एटी टू नाइन्टी परसेंट दूध इसमें सूख चुका है। बस इसमें अब हम खोआ ऐड कर लेंगे। तो अच्छे से हाथों से क्रम्बल करके खोआ ऐड करें ताकि सारे हलवे में अच्छे से जाके ये मिक्स हो जाए। अब हमें इसे अच्छे से चलाना है, सारे खोए को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मावा भी हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। बस अब इसे हम थोड़ा सा भूनेंगे, जब तक ये तेल ना रिलीज़ करे तब तक हमें इसे भुनना है। तो इसे हम साइड वाले चूल्हे पर रख लेंगे। उसके बाद इसे सर्व करने के लिए रबड़ी बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा लीटर दूध लिया है। दूध को अच्छे से पहले उबाल लेंगे। यहाँ पर मैंने फुल क्रीम दूध लिया है, इससे ज़्यादा अच्छी रबड़ी बनेगी। तो जैसे ही दूध में उबाल आ जाए, यहाँ पर मैंने एक कप भर के इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है। तो मिल्क पाउडर ऐड करने से ना दस मिनट के अंदर हमारी रबड़ी बन करके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं इंस्टेंट रबड़ी बना रही हूँ, बहुत ही टेस्टी बनती है, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो थोड़ा थोड़ा करके मिल्क पाउडर इसमें ऐड करते जाएंगे और इस तरह से मिक्स करते जाएंगे ताकि इसमें गुठलियाँ यानी कि कोई लम्स ना बने। बस मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम चलाते जाएंगे और इसे पकाते जाएंगे।
तो देखिए थिक होना स्टार्ट हो चुका है। इसमें जो भी मलाई वगैरह बने आप इसी में इस तरह से मिक्स करते जाएं। बहुत ही लच्छेदार और डार्क थिक क्रीमी हमारी रबड़ी बन करके तैयार होगी। तो देखिए यहाँ पर दूध जो है वो काफ़ी रिड्यूस हो चुका है, आधा रह चुका है। और देखिए इसमें इसकी थिकनेस, इसे हम थोड़ा सा पाँच से सात मिनट और पका लेंगे। उसके बाद इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो दो बड़े चम्मच चीनी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इसे पकाते रहेंगे लगातार चलाते हुए। और देखिए यहाँ पर हमारी रबड़ी ऑलमोस्ट बन कर के तैयार हो चुकी है। इसकी थिकनेस आप देखिए। तो बस इस स्टेज पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे ताकि जब ये ठंडी होगी तो ये और ज़्यादा थिक होगी। फ़िलहाल हम इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से ही रखेंगे। अगर आप सिर्फ रबड़ी बनाना, बनाकर खाना चाहते हैं तो थोड़ा सा इलायची पाउडर और थोड़ा सी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर दें, बहुत ही टेस्टी रबड़ी बनेगी। तो चलिए तब तक हम हलवा भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर हलवा भी हमारा बन कर के तैयार हो चुका है। इसमें से तेल भी साइड में से रिलीज़ होने लगा है। तो बस गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से एक प्लेट ले ली है। अब इसमें हम थोड़ा सा हलवा लगा लेंगे अच्छे से फैलाते हुए। तो यहाँ पर मैंने हलवे की लेयर लगा दी, अच्छे से पूरा फ्लैट कर लिया है। उसके बाद हमने जो रबड़ी बनाई थी उसकी लेयर लगाएंगे। तो देखिए कितनी थिक हो चुकी है ये। तो पूरे हलवे के ऊपर अच्छे से हमें रबड़ी को फैला लेना है। आप एक बार इस तरह से ट्राई करके देखिएगा, इतना टेस्टी हलवा बनता है। आप जैसे भी सर्व करेंगे वो आपकी तारीफ़ करता नहीं थकेगा। तो यहाँ पर मैंने रबड़ी की लेयर भी लगा ली। अब हम इसे थोड़ा सा डेकोरेट, थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा सिल्वर यानी कि चांदी का वर्क भी लगा लिया है। साथ में थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स के साथ मैं इसे गार्निश कर दूँगी। तो इसे इस तरह से गार्निश करने के बाद हम दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। तो दस से पंद्रह मिनट बाद इसे हम इस तरह से सर्व करेंगे। बिल्कुल मिठाई के दुकान पर मिलने वाली बहुत ही टेस्टी आपको ये मिठाई बहुत ही टेस्टी सा डिज़र्ट लगेगा। तो देखिए कुछ इस तरह से हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेंगे। तो आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक।